परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास के नेतृत्व में रविवार को सैकड़ों फुटकर व्यवसायियों ने कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। हालांकि सदस्यता ग्रहण करते समय उन्होंने पान बूथों के आवंटन, ऑनलाइन लाइसेंस शुल्क जमा करने, ट्रेड लाइसेंस शुल्क न लगाए जाने जैसी मांगे भी खाचरियावास के सामने रखी, जिस पर खाचरियावास ने समस्याओं को दूर करने के लिए आश्वस्त किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि पंचायत समितियों और जिला परिषद चुनाव के जो रिजल्ट आए हैं, उससे ये साबित हो गया है कि लोगों ने गहलोत सरकार के कामकाज पर मोहर लगाई है। आज लोग महंगाई से परेशान हैं, यही वजह है कि जिला परिषदों और पंचायत समितियों में बीजेपी हार गई। इस दौरान उन्होंने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष पर भी तंज कसा।
ये जो पंचायत के और जिला परिषदों के रिजल्ट आए, उससे एक बात साबित हो गई कि लोगों ने गहलोत सरकार के कामकाज पर मोहर लगाई है। मैं हमेशा कहता हूं कि राम राज्य का मतलब होता है जन कल्याण और विकास, और उस रास्ते पर हम चल रहे हैं। जब कांग्रेस की सरकार आती है तो जन कल्याण और विकास के काम होते हैं। यही कारण है कि हर व्यक्ति आज कांग्रेस के साथ जुड़ रहा है। महंगाई के कारण पूरा देश परेशान है। कोरोना संकट में जब मौतें हो रही थी लगातार, तब पेट्रोल, डीजल और गैस सिलेंडर के दाम बढ़ रहे थे। जो चार सौ रुपये का गैस सिलेंडर था, आज वो आठ सौ अट्ठासी रुपये पर पहुंच गया। महंगाई के मुद्दे पर बीजेपी ने चुनाव लड़ा, देश को बर्बाद कर दिया। आज लोग दुखी और परेशान है, इसीलिए जिला परिषदों में बीजेपी हार गई, पंचायतों में हार गई। जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, कह रहे थे कि टोटा पड़ जाएगा कांग्रेस के, टोटा तो बीजेपी के घर में पड़ गया। और जो डोटासरा के लिए चैलेंज कर रहे थे कि जब टोटा पड़ेगा तो आपका क्या नाम होगा, आप मुझे वो बता दें उनका नाम क्या रखा जाए, टोटा तो बीजेपी के घर में पड़ गया, तो फायदा तो इधर हुआ है। इसलिए कांग्रेस की सरकार हमेशा जाति, धर्म और पार्टीबाजी से ऊपर उठकर पब्लिक वेलफेयर का काम करती है। यही कारण है कि आज काफ़ी तादाद में फुटपाथ पर काम करने वाले लोग, पान बेचने वाले, फुटपाथ पर कपड़ा बेचने वाले, फुटपाथ पर सब्जी बेचने वाले, जूती गांठने वाले, छोटा मोटा काम धंधा करने वाले लोग सब हमारे परिवार के लोग हैं ये सब, और वो सब आज फिर कांग्रेस की सदस्यता उन्होंने ग्रहण की है। ये बड़ी खुशी की बात है कि लगातार कांग्रेस परिवार बढ़ रहा है। इसका मुख्य कारण यह है कि बीजेपी के झूठ, फरेब और धोखे से लोग परेशान और दुखी है, इसलिए लोग कांग्रेस की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। और लगातार जो रिजल्ट आ रहे हैं, चाहे Jaipur में हमने एक नगर निगम जीता, जहां इनके गढ़ में सैन लग रही है, ये बहुत घमंड कर रहे थे चुनाव से पहले, ये समझे वोट किस बात का दे लोग। लोग इसलिए नहीं दे रहे कि जो कहा बीजेपी ने उसका उल्टा किया। कोरोना संकट में ये फेल हो गए, लाशों के ढेर लग गए, ना ऑक्सीजन दे पाए, ना व्यवस्था कर पाए, और किस बात का वोट मांग रही है बीजेपी? तो सिर्फ हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई को बांट कर दंगे फसाद कराकर वोट लेना चाहती है। पूरे देश में इनकी पोल खुल गई और मोदी जी की भी पोल खुल गई। मोदी जी का चेहरा दिखाकर इन्होंने दो बार वोट ले लिए। अब ना ये चेहरा ना इनका काम चलने वाला है, क्योंकि इनका झूठ पकड़ा गया।
वहीं केंद्र की बीजेपी सरकार को आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना काल में केंद्र सरकार पूरी तरह फेल हुई है और सिर्फ जाति के आधार पर लोगों को बांटकर वोट लेना चाहती है। मोदी जी का चेहरा दिखाकर दो बार वोट ले चुके हैं, लेकिन अब ये चेहरा भी नहीं चलने वाला। Jaipur शंकर जाकर ईटीवी भारत।